हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 18 January और आज की इस वीडियो में हम 18 January से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। कल की क्लास में हमने देखा था कि डेनमार्क के जो नए सम्राट बने हैं, ये बने हैं Frederik X. World Economic Forum की सालाना मीटिंग शहर हुई दावोस स्विट्जरलैंड में, और फीफा के द्वारा सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी चुना गया है लियोनल मेसी को। फीमेल कैटेगरी भी मैंने बताया था। हालांकि नौसेना ने अपने जहाज चीता को और इसके अलावा दो और है जिसे सेवा मुक्त किया गया है। भारत ने लिथियम की खोज और खनन यानी कि माइनिंग के लिए साउथ अमेरिकी कंट्री अर्जेंटीना के साथ समझौता किया है। समुद्री अभ्यास है अयोध्या, इसमें भारत और थाईलैंड की नेवी ने पार्टिसिपेट किया है। रिसेंटली भारतीय गायक है सुचेता सतीश, इन्होंने क्लाइमेट कंसर्ट में 140 भाषाओं में गाने गाकर के गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। भारत और जापानी तटरक्षकों के द्वारा आयोजित अभी हाल ही में जो संयुक्त अभ्यास था सहयोग काइजिन नाम है। जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन मुंबई में और दीव में जो बीच गेम्स आयोजित किए गए इसमें मध्य प्रदेश टॉप पर रहा है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला सवाल। सवाल है, विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं आर प्रज्ञानंद, रमेश बाबू प्रज्ञानंद। इन्होंने अभी हाल ही में टाटा स्टील मास्टर्स में जो कि नीदरलैंड में आयोजित की गई थी, इसमें इन्होंने डिंग लीरेन को हराया है और इस जीत के साथ ही ये विश्वनाथन आनंद के बाद मौजूदा चैंपियन को हराने वाले दूसरे भारतीय बन गए हैं। अच्छा, विश्वनाथन आनंद ये भारत के पहले ग्रैंड मास्टर है। ऑप्शन में भी मैंने लिखा हुआ है, लेकिन ऑप्शन अब मैं चेंज कर दूंगी क्योंकि सवाल ही लिखा है कि विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ते हुए, तो ऑब्वियसली है कि ये ऑप्शन में नहीं होना चाहिए। बस मैंने इसलिए ऐड किया है ताकि आपको ये बता सकूं कि ये भारत के पहले ग्रैंड मास्टर थे, साथ ही राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के पहले विजेता भी यही हो जाएंगे। हालांकि अब जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है इसे मेजर ध्यानचंद अवार्ड के नाम से जाना जाता है। इसे भी यदि आप कनेक्ट करेंगे तो मेजर ध्यानचंद, जिन्हें हॉकी का जादूगर कहा ही जाता है, और इन्हीं के सम्मान में 29 अगस्त, अगस्त महीने की 29 तारीख को हम नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाते हैं, जबकि राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे ये अप्रैल महीने की 6 तारीख, 6 अप्रैल को आता है। देखा जाए तो डी गुकेश ये भी भारत के ग्रैंड मास्टर रह चुके हैं, और शतरंज की बात की ही जा रही है तो मैग्नस कार्लसन विश्व प्रसिद्ध ग्रैंड मास्टर, वर्ल्ड के नंबर वन ग्रैंड मास्टर शतरंज खिलाड़ी, ये नॉर्वे से बिलोंग करते हैं। अब नॉर्वे को भी आप कनेक्ट करेंगे तो ये वही नॉर्वे है जो कि मई 2023 में जारी किए गए प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में टॉप पर रहा है। भारत को इसमें 161वां स्थान मिला है। नॉर्वे एक यूरोपियन कंट्री है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स रिलीज किसके द्वारा किया जाता है? तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर नामक संस्था के द्वारा रिलीज किया जाता है। तो एक एक करके मतलब सारी चीजें एक दूसरे से कनेक्टेड है, सारे टॉपिक एक दूसरे से कनेक्टेड है करंट के। बस आप लोगों को ये रिमाइंड करने की जरूरत है कि कहां पर मैंने ये पढ़ाया है। <clears throat> तो आर प्रज्ञानंद राइट आंसर है। और लाइव रेटिंग के मामले में आनंद को पछाड़कर भारत के नए नंबर वन शतरंज खिलाड़ी भी ये बन गए हैं, यानी कि यही विश्वनाथन आनंद की बात की जा रही है, यहाँ पर आनंद लिखा हुआ है। अब यदि आप करंट से रिलेट करेंगे ना तो रमेश बाबू प्रज्ञानंद यानी कि आर प्रज्ञानंद की जो बहन है, आर वैशाली नाम था, जहां तक वैशाली ही नाम था, तो ये ग्रैंड मास्टर बनने वाली पहली भाई बहन की जोड़ी बनी थी। ये करंट का सवाल था, तो आप ये भी रिलेट कर सकते हैं। तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं ये, है ना। आगे चलते हैं, ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग में दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं की लिस्ट में भारत की क्या रैंकिंग है? देखिए, दुनिया की टॉप फाइव ताकतवर सेनाओं की, मतलब ताकतवर देश की लिस्ट जारी की गई जिनके पास सकते सबसे शक्तिशाली सेनाएं हैं। इसमें भारत को चौथे स्थान पर रखा गया है। अभी 2023 की भी जो रैंकिंग थी उसमें भी सेम था कि अमेरिका टॉप पर था, दूसरे स्थान पर रशिया, तीसरे स्थान पर चाइना और सेम भारत को <clears throat> चौथे स्थान पर रखा गया था। इस रैंकिंग में दुनिया के 145 देशों को शामिल किया गया है। भारत का जो पड़ोसी है पाकिस्तान, यहाँ पाकिस्ताना लिखा है, ये नौवें स्थान पर है। इस रैंकिंग में सैन्य क्षमता का आकलन करने वाले 60 फैक्टर्स को शामिल किया जाता है, तब ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है। अभी जर्मन वॉच के द्वारा climate changes performance index release किया गया था, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक। इसमें सातवें स्थान पर रहा था भारत। दूसरे स्थान पर किसमें है भारत? चाइना के बाद, चाइना के बाद ही देख, देखा जाए तो दूसरे स्टील उत्पादक देश। तीसरे स्थान पर तो यूनिकॉर्न के मामले में ऑप्शन नंबर डी में यदि हम देखें तो भारत का तीसरा स्थान है यूनिकॉर्न। यूनिकॉर्न कंपनीज क्या होती है? ऐसी कंपनी जिसका मार्केट वैल्यूएशन यानी कि बाजार पूंजीकरण एक बिलियन से अधिक होता है। तो सबसे अधिक यूनिकॉर्न कंपनीज अमेरिका के पास है, इसके बाद चाइना के पास और इसके बाद भारत यूनिकॉर्न कंपनीज की लिस्ट में तीसरे स्थान पर रहा है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यूक्रेन पर वैश्विक शांति सम्मेलन की <clears throat> मेजबानी कौन सा देश करेगा? माफ कीजिएगा, <clears throat> हाँ, <clears throat> तो यू <clears throat> यूक्रेन पर वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन की मेजबानी जो देश करने जा रहा है ये करने जा रहा है स्विट्जरलैंड। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर जेलेंस्की, इन्हीं के अनुरोध पर स्विट्जरलैंड इस सम्मेलन की मेजबानी करने के लिए है जो ये तैयार हुआ है। और रूस ने फरवरी 2022 को यूक्रेन में अपनी सेना भेजी थी, तभी से दोनों देशों के बीच संघर्ष जारी है। यहाँ पर यदि आप देखें तो रशिया के पास में ही, यानी कि जो ब्लैक सी है, ब्लैक सी के ऊपर में इधर रशिया है, इधर यूक्रेन है। इसी ब्लैक सी के थोड़ा ऊपर में क्रीमिया है। क्रीमिया अधिग्रहण को लेकर के रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट ये बीते दो सालों से चर्चे में है, है ना। हालांकि इनके बीच में विवाद की घटनाएं पहले भी सामने आती रही, लेकिन हिंसा का माहौल नहीं बना था। बीते दो सालों से दोनों देशों के बीच में हिंसा का माहौल बना आ रहा है। तो इसी को लेकर के ये जो वैश्विक शांति शिखर सम्मेलन है, इसका आयोजन यूरोपियन कंट्री स्विट्जरलैंड में किया जा रहा है। स्विट्जरलैंड जिसकी कैपिटल बर्न, करेंसी स्विस फ्रैंक और यहाँ के जो राष्ट्रपति है वियोला एम हर्ड हो जाएंगे। आप और क्या रिलेट कर सकते हैं स्विट्जरलैंड से? आप ये रिलेट कर सकते हैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। कल मैंने आप लोगों को इंडेक्स और रैंकिंग की क्लास शाम में प्रोवाइड कराई थी, इसमें आप लोग देखेंगे ये क्वेश्चन इंक्लूड था। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स यानी कि नवाचार के मामले में जो देश टॉप पर है ये स्विट्जरलैंड ही है। इंडिया की रैंकिंग इसमें चालीसवीं रही है। आप और क्या रिलेट कर सकते हैं? <clears throat> स्विट्जरलैंड में ही ना वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो सालाना बैठक होती है ये आयोजित की गई है कहाँ? तो ये दावोस, दावोसा लिख दिया मैंने, दावोस <clears throat> स्विट्जरलैंड में ही आयोजित की गई। और फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बीच में मैंने आप लोगों को जूरा पर्वत की लोकेशन बताई थी, तो आप एडिशनल तौर पर ये भी रिलेट कर सकते हैं। ब्लैक फॉरेस्ट की भी लोकेशन आप यहीं से पढ़ सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक नाम लिखा हुआ है व्लादिमीर जेलेंस्की, आपको याद आना चाहिए। टाइम मैगजीन के द्वारा हर साल किसी एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व को पर्सन ऑफ द ईयर चुना जाता है, तो टाइम मैगजीन के द्वारा 2023 का पर्सन ऑफ द ईयर ये रहे थे व्लादिमीर जेलेंस्की। 2022-23 का आप कह सकते हैं। अभी 2023-24 में जो पर्सन ऑफ द ईयर है, चलिए मैं 2022 ही लिख देती हूँ, क्योंकि 2023 में यानी कि 2023 का साल खत्म होते होते जो अमेरिका की प्रसिद्ध सिंगल है, सिंगर है टेलर स्विफ्ट, वो बनी है टाइम मैगजीन के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर, तो वो आप रिलेट कर सकते हैं। बात की जा रही है मेजबानी की, तो आप ये रिलेट करेंगे कि जो रशिया है, रशिया का कजान शहर इस साल ब्रिक्स समिट 2024 को होस्ट करने जा रहा है। ब्राजील, ब्राजील इस साल <clears throat> क्या होस्ट करेगा? तो ब्राजील जी ट्वेंटी की बैठक होस्ट करेगा। <clears throat> जबकि यदि मैं बात करूं जी ट्वेंटी की बैठक 2023 वाली, तो ये आयोजित की गई थी भारत में, है ना। वसुधैव कुटुंबकम की, यानी कि वन अर्थ वन फैमिली, मैं यहाँ मेंशन कर देती हूँ theme, one earth one family one future की तर्ज पर भारत ने इसकी मेजबानी की थी। अभी होस्ट कौन करेगा? ब्राजील, जो कि साउथ अमेरिकी कंट्री है। आप ये याद रखें जी ट्वेंटी जो है ना, ये यूरोपीय यूनियन और उन्नीस देशों का समूह था, लेकिन अब इसमें अफ्रीकी यूनियन भी शामिल हो रहा है। आप ये याद रखें यूरोपीय यूनियन में ऑलरेडी 27 मेंबर कंट्रीज है, 19 देश ये हो गए, और अफ्रीकी यूनियन में पचपन देश शामिल है, यानी कि इतने देशों का समूह अब कहलाएगा जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी वन आप कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, असम राज्य का सर्वोच्च सम्मान है असम वैभव, इससे किसे सम्मानित किया जाएगा? तो रंजन गोगोई। ये कौन है? तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, इन्हें ही असम वैभव अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। ये असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। Chief justice of India Ranjan Gogoi की अध्यक्षता वाली पांच जजों की बेंच ने 2019 में जो राम मंदिर पर फैसला सुनाया था ना, इसी के कारण इन्हें असम वैभव अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है। अप्पा साहेब की यदि मैं बात करूं तो इन्हें महाराष्ट्र का सर्वोच्च सम्मान महाराष्ट्र भूषण से सम्मानित किया गया।
रतन टाटा जी ये असम वैभव अवार्ड 2022 के विजेता रहे हैं। 2023 के विजेता तपन सकैया और अब जो सम्मानित किए जाएंगे ये रंजन गोगोई जी सम्मानित किए जाएंगे। अच्छा, असम का डिस्कशन आया है तो इसकी राजधानी दिसपुर, मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा, राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया है। यहाँ से महत्वपूर्ण नेशनल पार्क मैंने मेंशन कर दिए हैं, जिसकी रायमोना, काजीरंगा जो कि एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है, मानस, नामेरी, ओरंग, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में मकर संक्रांति के मौके पर जो कि 14-15 January को मनाई जाती है, मकर विलक्कू उत्सव कहाँ मनाया गया? तो ये उत्सव मनाया गया है केरला में। ये 7 दिवसीय वार्षिक उत्सव यानी कि साल भर में आयोजन किया जाता है सबरीमाला मंदिर में। वैसे ही आ, मकर संक्रांति के मौके पर जो बैल दौड़ प्रतियोगिता होती है, जल्लीकट्टू आप कह सकते हैं, इसका आयोजन किया जाता है तमिलनाडु में। और तमिलनाडु का ही एक और फेस्टिवल आप रिलेट कर सकते हैं, पोंगल। ओणम फेस्टिवल रिलेट करेंगे तो ये हो जाएगा केरल का। ओडिशा का एक धानु जात्रा फेस्टिवल रिलेट कर सकते हैं। और इसके अलावा कृषि का एक फेस्टिवल है नुआखाई, ये रिलेट कर सकते हैं। कर्नाटक में कंबाला फेस्टिवल आप रिलेट कर सकते हैं, कंबाला भैंस दौड़ प्रतियोगिता है ये, है ना। आगे चलते हैं। हाल ही में यूएई ने किसे अंतर्राष्ट्रीय खेल व्यक्तित्व पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किए गए हैं फीफा के जो वर्तमान समय में अध्यक्ष है गियानी इन्फेंटिनो। फीफा यानी कि federation international the football association, 1904 formation year है, Zurich Switzerland headquarter, Gianni Infantino अध्यक्ष। अभी यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कल ही मैंने आपको बताया है कि फीफा के द्वारा सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मेंस कैटेगरी में चुना गया है अर्जेंटीना के लियोनल मेसी को और फीमेल कैटेगरी में स्पेन की एटना बोनमती को। अब जो नेक्स्ट फीफा होने वाला है याद रखें 2026 में होगा, क्योंकि लास्ट टाइम हुआ था 2022 में। अब जो 2026 में होगा इसे 3 कंट्री मिलके होस्ट करेंगी। ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन डेली नए नए स्टूडेंट ऐड होते हैं तो ये भी बताना जरूरी है। चलिए प्रीवियस फीफा भी हम रिलेट कर लेते हैं। 2022 का जो फीफा था ये आयोजित किया गया था कतर में, जिसमें कि विजेता जो देश रहा था ये अर्जेंटीना ही रहा था, फ्रांस को हरा करके। अर्जेंटीना ने ये खिताब लियोनल मेसी की अगुवाई में जीता। इन्हीं लियोनल मेसी को गोल्डन बॉल अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। ऑप्शंस के थ्रू यदि हम देखें, क्योंकि किसी खेल से जुड़े व्यक्तित्व की बात की जा रही तो अंतरराष्ट्रीय खेलों का जो ऑर्गेनाइजेशन आप रिलेट करेंगे, आईसीसी के अध्यक्ष हैं Greg Barclay, international Olympic committee के थॉमस बाक और तैयब इकराम, ये हो जाएंगे एफआईएच यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, दिसंबर महीने के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड किसे मिला है? तो ये मिला है पैट कमिंस को। ये ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं और इन्हीं की अगुवाई में भारत में आयोजित आयोजित जो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप था ये जीता था ऑस्ट्रेलिया ने ही। तो मेंस कैटेगरी में पैट कमिंस, जबकि वुमेन्स कैटेगरी में हम देखें तो भारत की दीप्ति शर्मा को सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का अवार्ड मिला है। आईसीसी की स्थापना 1909 में हुई, दुबई में मुख्यालय, जस्ट मैंने बताया है, ग्रेग बार्कले इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। मिशेल स्टार्क ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। आपको ये याद रखना है आईपीएल 2024 में ये सबसे महंगे खिलाड़ी चुने गए हैं। न केवल 2024 में, आईपीएल के इतिहास के, यानी कि जब से आईपीएल शुरू हुआ है 2008 से अभी तक यदि हम देखें, जहां तक साढ़े चौबीस करोड़ के आसपास इन्हें खरीदा गया है और ये आईपीएल के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी हैं। Rohit Sharma, ICC men's world cup जो आयोजित किया गया था भारत में, तो ये भारत में मतलब ये कैप्टन यही थे। महेंद्र सिंह धोनी, हालांकि ये अब अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले चुके हैं। रिसेंटली एसबीआई ने इन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। नीति आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक गरीबी रेखा से बाहर आने के मामले में कौन सा राज्य टॉप पर है? राइट आंसर इसका हो जाएगा उत्तर प्रदेश। 15 January को नीति आयोग ने रिपोर्ट रिलीज की है। इसके मुताबिक उत्तर प्रदेश, इसके बाद बिहार, आंकड़े नहीं पूछे जाएंगे, इसके बाद मध्य प्रदेश और राजस्थान है जो कि गरीबी से बाहर आने के मामले में प्रयासरत है। अब देखिए उत्तर प्रदेश के डिस्कशन हर दूसरे तीसरे दिन आते रहता है, तो आज मैंने उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर मेंशन नहीं किए हैं। हालांकि आप लोकेशन देख सकते हैं, ये है उत्तर प्रदेश जिसकी राजधानी लखनऊ है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, माफ कीजिएगा आनंदीबेन नहीं है, आ, हाँ हाँ ठीक ठीक, उत्तर प्रदेश के चेंज नहीं हुए हैं, उत्तर प्रदेश के आनंदीबेन पटेल ही है। और उत्तर प्रदेश में भी 22 January को रामलला का उद्घाटन होने जा रहा है। और अयोध्या जो जिसका मैं डिस्कशन कर रही हूँ, ये उत्तर प्रदेश की पहली सोलर सिटी बनेगी। भारत की पहली सोलर सिटी पूछा जाता तो वो मध्य प्रदेश का सांची था। तो यहाँ से इतना डिस्कशन याद रखिए। थोड़ा हम देख लेते हैं नीति आयोग के बारे में। National institution for transforming India, योजना आयोग के स्थान पर 1 January 2015 में आया ये, दिल्ली में हेडक्वार्टर है। इसके अध्यक्ष देश के प्रधानमंत्री ही होते हैं जो कि नरेंद्र मोदी हैं। अच्छा, एक चीज यहाँ पर आप लोगों को करेक्ट करने की जरूरत है, मैं आपको सुधार करके दे दूंगी। नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष है ना, ये वर्तमान में सुमन बेरी हैं। ये पूर्व उपाध्यक्ष का नाम लिखा हुआ है, टाइपिस्ट से मिस्टेक हो गई है, इसे मैं सुधार करके दे दूंगी, इसके लिए चिंता ना करें। ऑप्शंस के थ्रू यदि हम देखें ना, तो यहाँ पर यदि आप रिलेट करेंगे तो चाहे यदि मैं बात करूं हेल्थ की, यानी कि स्वास्थ्य की बात करूं, या मैं बात करूं गरीबी की, तो ये जो दोनों सूचकांक है ना, ये नीति आयोग ने ही रिलीज किया था, जिसमें क्रमशः जो राज्य टॉप पर है ये केरल है और सबसे नीचे इसमें बिहार को रखा गया है। मैं बात करूं हरियाणा की, तो पहली बार जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स आयोजित किए गए थे दिल्ली में, इसमें टॉप पर हरियाणा ही रहा था।
आगे चलते हैं। हाल ही में 19वीं शताब्दी का उत्सव गोरू जुदाई ये कहाँ शुरू हुआ है? ये शुरू हुआ है पड़ोसी नेपाल में। इसका, ये जो त्योहार है इसे गोरू जुदाई या बुल फाइटिंग के नाम से जाना जाता है। 19वीं शताब्दी का है। ये त्योहार संगीत और नृत्य के साथ होता है। ग्रामीणों के लिए राजा का स्वागत करने और मनोरंजन को यानी कि एंटरटेन करने का ये तरीका है। यदि मैं बात करूं नेपाल की तो राजधानी काठमांडू, यहाँ की मुद्रा नेपाली रुपया, प्रेसिडेंट रामचंद्र पौडेल, प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड है। माउंट एवरेस्ट जो कि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, ये आप नेपाल में ही पढ़ते हैं और नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। करंट से यदि आप रिलेट करेंगे तो भारत और नेपाल के बीच में अभी 10 साल में 10,000 मेगावाट बिजली के निर्यात को लेकर के समझौता है जो कि ये किया गया है। ऑप्शंस के थ्रू यदि हम देखें तो म्यांमार से मैं आपको रिलेट करवा चुकी हूँ ऑपरेशन करुणा। म्यांमार में जो मोचा साइक्लोन आया था तो भारत ने जो हेल्प करने के लिए ऑपरेशन चलाया था, इसका नाम ऑपरेशन करुणा है। अभी 2023 में ही मोहम्मद मोइजू ये मालदीव के नए राष्ट्रपति बने हैं। भूटान की जो कैपिटल है ना थिम्पू, ये दुनिया की पहली ट्रैफिक फ्री लाइट सिटी बनी है। थिम्पू के बाद फिर ऐसी दूसरी सिटी ये कोटा है राजस्थान का। आगे चलते हैं, भारत के लाइट वेट यानी कि हल्के वजन के टैंक जोरावर का परीक्षण किसने किया है? इसका परीक्षण डीआरडीओ इसके द्वारा किया गया 15 January को। ये टैंक अप्रैल 2024 तक बनकर तैयार हो जाएगा। इसे पूर्वी लद्दाख में भारत चीन बॉर्डर पर तैनात किया जाएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग और निगरानी रखने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल इस टैंक को और भी खास बना देता है। DRDO defence research development organisation स्थापना 1958 दिल्ली में मुख्यालय, समीर वी कामत वर्तमान में इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। यदि मैं बात करूं एचएएल की, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की, तो इसने कर्नाटका के तुमकुरु में दुनिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, मेन्यू बस लिख दिया है मैंने, समझ जाएंगे आप लोग, ये स्थापित किया है। स्काई रूट एरोस्पेस ये देश की प्राइवेट स्पेस कंपनी है। इसने धवन वन नाम से, D H A W A N, Dhawan one नाम से इंडिया की ये पहली ऐसी प्राइवेट कंपनी बनी थी जिसने क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन ये विकसित किया था। और इसरो ये भारत की स्पेस एजेंसी है जिसका मुख्यालय बैंगलोर कर्नाटक में है और चंद्रयान थ्री इसी के द्वारा श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया था। स्टैटिक जीके में यदि हम देखें तो मुगल शासक औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी। औरंगजेब के नाम पर औरंगाबाद शहर था महाराष्ट्र में, जिसका नाम बदल करके संभाजी नगर किया गया है। सहायक संधि को स्वीकार करने वाली पहली देसी रियासत हैदराबाद थी। कोलकाता में जो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत की गई। द साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की। विधवा पुनर्विवाह को मान्यता दिलवाने में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने अहम भूमिका निभाई। गंगा नदी बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानी जाती है। न्यूजीलैंड के मूल निवासी माओरी कहलाते हैं। राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित मामले सर्वोच्च न्यायालय के पास से जाते हैं। कोई विधेयक यदि धन विधेयक है तो ये निर्णय लेना ये लोकसभा के अध्यक्ष के पास होता है। और अभी सत्रहवीं लोकसभा चल रही है जिसके अध्यक्ष ओम प्रकाश बिरला हैं। आर्टिकल 74 के अनुसार राष्ट्रपति की सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद के होने का प्रावधान है। मैंने कल आपसे पूछा था लाई चिंग दे ये किस देश के तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए? राइट आंसर ताइवान है। आज का सवाल है ग्रीन फ्यूल अलायंस इंडिया किसने लॉन्च किया है? इसकी जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.